यहाँ पर आप अपने यूजर नेम पासवर्ड बनाया था उसको यूजर नेम डालिए, पासवर्ड में पासवर्ड डालिए और आप अपने क्लाउड सर्वर में लॉगिन हो सकते हैं। इसके लिए आपको किसी को चार्जेस नहीं देना। आपके कंप्यूटर के हार्ड ड्राइव यूज़ होगी। इसकी ऐप भी है, आप प्ले स्टोर से ऐप भी डाल सकते हैं, पर ऐप। हेलो गाइस, आपका स्वागत है H S Tech channel में। आज हम आपको बता रहे हैं owner video turn off window feature आपको ऑन करना है। सर्च करके इस बटन पर क्लिक करना है, सब लाइनक्स सिस्टम। जैसे आप इस सब लाइनक्स सिस्टम को ओके करेंगे, आपका पीसी रीस्टार्ट के लिए कहेगा। आपको कंप्यूटर को रीस्टार्ट होने देना है। आफ्टर the restart, आपको कंप्यूटर रीस्टार्ट करने के बाद दोबारा जब चलेगा तो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को सर्च करना है और वहाँ सर्च करना है Ubuntu two point twenty two zero point four point six. इसको गेट को क्लिक करेंगे तो वाया इंटरनेट ये आपके पीसी में डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। करीबन पाँच सौ बयालीस एम बी के आसपास का ये सॉफ्टवेयर है। डिपेंड करेगा आपके इंटरनेट स्पीड पर कि कितनी है। इसे जैसे ही आप ओपन करेंगे तो एक कमांड प्रॉम्प्ट लाइनक्स का आपको ओपन होगा, पर एक एरर के साथ, प्रेस एनी की, और उसको क्लिक करेंगे तो आप एग्जिट हो जाएंगे। इस एरर को सॉल्व करने के लिए आपको सर्च करना है। देखिए दोबारा उबंटू सर्च करके दिखाते हैं, प्रेस एनी की पे क्लिक किया, कंटिन्यू, अभी भी नहीं चला। इसको सॉल्व करने के लिए आपको सी एम डी कर सर्च करना है और उसको डायरेक्ट राइट ना करके राइट क्लिक करके विद एडमिनिस्ट्रेटर राइट उसको रन करना है। देखिए यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं, रन एज ए एडमिनिस्ट्रेटर। अगर आप एडमिनिस्ट्रेटर राइट से इनेबल नहीं करेंगे तो जो हम कमांड आपको दे रहे हैं वो वर्किंग नहीं करेगी। पहली लाइन वाली कमांड आपको डिफ़ॉल्ट वर्जन डिज़ाइन सेट करना होगा उबंटू का विंडो के अंदर, फिर ये सेट हो जाएगा। एंटर करते ही ओके का मैसेज आने से सक्सेसफुली। Then ये दूसरी बी सी एडिट वाली कमांड आपको एक्टिवेट करनी है हाइपर वर्जन के लिए। जैसे इसको एक्टिवेट करेंगे एक्टिवेट हो जाएगा। अभी आप उबंटू का जो वर्जन रन करेंगे इसको एग्जिट करने के बाद वो सक्सेसफुली चलना शुरू हो जाएगा। कमांड प्रॉम्प्ट पे देखिए, ये लाइनक्स का उबंटू सॉफ्टवेयर आपके विंडोज़ इलेवन के अंदर ही रन हो गया है। इसके लिए आपको स्पेशल कोई इंस्टॉलेशन करने की आवश्यकता नहीं है। ये माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पर अवेलेबल है, ऑथराइज, तो आपको कोई ब्रेक नहीं करना, कोई डुप्लीकेसी नहीं करनी और आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं ऑथराइज चैनल से। ये कुछ सेकंड का वेट करेगा। Installation this the may be the few minutes. पूरी की पूरी स्क्रिप्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी विद कमांड्स, और एक लिंक भी दिया जाएगा गूगल ड्राइव का, जहां से आप हमारी इस नोटपैड की लाइनक्स फाइल की सारी कमांडों को ले सकते हैं। अभी ये रन हो गया। रन होते ही ये कहता है सेट your user name. आपको एक यूज़र नेम डिज़ाइन करना है वन टू के लिए, जैसा विंडो का रखते हैं, जैसे मैंने H S Tech रख लिया, कोई भी पासवर्ड रखिए, मैंने वन टू सिक्स पासवर्ड रखा, दोबारा मांगेगा दोबारा पासवर्ड रख दीजिए। सक्सेसफुली लाइनक्स प्लेटफॉर्म आपके सामने रन हो गया चलने के लिए। तो अब सबसे पहले इस प्रॉम्प्ट पे हमें इसमें ओनर क्लाउड सर्वर बनाने के लिए फ्री में पहले अपा H T T P service, जिसे अपाचे बोलते हैं लाइनक्स की भाषा में, उसे इंस्टॉल करना पड़ेगा, यानी कि वेब सर्वर बनाना पड़ेगा। लाइनक्स की भाषा में अपाचे सर्वर होता है ये। तो इसको जैसे ही हम ये पहली कमांड लगाएंगे सूडो एपीडी अपडेट, तो इसके बाद ये आपके यूज़र का पासवर्ड मांगेगा और ये चलना शुरू हो जाएगा। कमांड है एपीडी अपडेट, सूडो हमने इसे रूट यानी कि एडमिनिस्ट्रेटर राइट देने के लिए लगाया। तो जैसे ये रन होकर अभी इंटरनेट के थ्रू ये सारी अपडेट्स जो इस लाइनक्स पैकेज में होनी चाहिए अभी तक की, उनको स्टेप बाय स्टेप इंस्टॉल करके अपडेट कर देगा। ये देखिए आपके सामने अपडेट हो रही है। अपडेट होने के बाद नेक्स्ट कमांड है sudo apt install apache two Y. Y एक स्विच है, अपाचे टू एक टेक्नोलॉजी है अपाचे के अंदर ही हायर वर्जन इंस्टॉल करने की। इस कमांड को भी यहाँ से कॉपी करके आपको पेस्ट करना है। वहाँ से कॉपी कीजिए, राइट क्लिक करके पेस्ट कीजिए, एंटर कीजिए। इंटरनेट की स्पीड पे डिपेंड करेगा और इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। तो गाइस ये एक बेहतरीन वीडियो हम आपके लिए लेकर आए। थोड़ा सा वीडियो का लेंथ बड़ा होने वाला है क्योंकि पूरा प्रोजेक्ट काफ़ी बड़ा है। प्रोजेक्ट का नाम है ओनर क्लाउड सर्वर। तो आप अपने खुद के घर पर अपने विंडोज़ इलेवन के अंदर ये लाइनक्स प्लेटफॉर्म डालकर उसमें वेब सर्वर बना के ओनर क्लाउड सर्वर बना सकते हैं। अगर आपके पास आपके ब्रॉडबैंड या लीज लाइन पे स्टेटिक आईपी है तो आप इसको वर्ल्ड वाइड यूज़ कर सकते हैं। अगर स्टेटिक आईपी नहीं है तो आप इसको लोकल अपने ही कंप्यूटर में इस्तेमाल कर सकते हैं। पूरे स्टेप और पूरी कमांड स्टेप बाय स्टेप हम आपको वीडियो में करके दिखाएंगे और सारे स्टेप की जो फाइल है वो भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और प्लस वीडियो के attach Google Drive link. Next command, अब आपको ये तीनों कमांडें इकट्ठी ही लगा देनी है। एक बार हम अपाचे टू जो इंस्टॉल हुआ है उसको स्टॉप करेंगे सर्विस को, फिर स्टार्ट करेंगे और फिर रीस्टार्ट करेंगे। तीनों स्टेज में यहाँ अलाउ का बटन पे हमें क्लिक कर देना है। तीनों स्टेज में हमें कोई एरर मैसेज नहीं आना चाहिए रेड कलर का। अगर वो नहीं हो रहा है तो आपका सर्वर जो अपाचे टू आपने अपडेट होने के बाद इंस्टॉल किया है वो एग्जैक्टली ओके इंस्टॉल है। अभी ये इसको रन करके देखेंगे, अपना कम ब्राउजर खोलेंगे, वहाँ लिखेंगे लोकल होस्ट। लोकल होस्ट को से आपको उबंटू का टेस्ट पेज आ जाना चाहिए अपाचे टू का। अगर ये डिफॉल्ट पेज आपको रन हो रहा है तो it means आपका server Apache two web server बन चुका है। अभी भी ये ओनर क्लाइंट के लिए अभी अवेलेबल नहीं है। इसके बाद हमें पी एच पी के कुछ मॉड्यूल्स इसमें इंस्टॉल करने पड़ेंगे। ये कमांड के जरिए आप पी एच पी के जितने भी मॉड्यूल चाहिए सेवन पी एच पी वो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। यस करना है यहाँ पे और ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इसको कंप्लीट इंस्टॉल होने के बाद वही बात कि डिपेंड करेगा आपके इंटरनेट स्पीड पे, जितनी आपकी इंटरनेट स्पीड होगी उसके हिसाब से ये इंस्टॉल होगा।
जब आप इसे पूरा सफलतापूर्वक इंस्टॉल कर लेंगे या ये जो प्रक्रिया है इसको पूरा कर लेंगे, उसके बाद ये अपने आप आकर रूट प्रॉम्प्ट पर रुकेगा। जैसे ये एक कमांड के कंप्लीट होने के बाद रूट प्रॉम्प्ट पर रुकेगा, आपको वहाँ पर नेक्स्ट कमांड लगानी है। तीन स्टेज में ये काम हो रहा है। पहले हमने H T T P Apache server बनाया जिसमें लाइनक्स के प्लेटफॉर्म को अप टू डेट किया, फिर उसके बाद अपाचे टू पैकेज को इंस्टॉल किया, फिर उसको स्टॉप स्टार्ट किया और फिर उसके बाद हम पी एच पी के मॉड्यूल डाल रहे हैं। पी एच पी के बाद इसको वेरीफाई करेंगे एक कमांड के जरिए, जो नेक्स्ट कमांड है P H P space minus V. इसके बाद हम डेटाबेस, जो पहले माई एस क्यू एल होता था, आजकल उसका नाम मारिया डी बी है, मारिया डेटाबेस सर्वर है, वो इसके बाद इंस्टॉल होगा। फिर पी एच पी की कुछ कनेक्शन बनाए जाएंगे, यूजर नेम पासवर्ड बनाए जाएंगे डेटाबेस के, और उसके बाद हम पूरा पैकेज ओनर क्लाउड का इंस्टॉल करेंगे और फिर उसको टेस्ट करेंगे। तो ये उसके बहुत ही आसान प्रक्रिया है, स्टेप बाय स्टेप आपको करनी है। वीडियो में बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें। अगर आपने एक भी स्टेप स्किप कर दिया या एक भी कॉन्फ़िगरेशन आपने नहीं की तो आपका जो प्रोजेक्ट है ओनर क्लाउड सर्वर बनाने का, सर्वर बनाने का, वो नहीं चलेगा। हमने पूरे पैकेज को ट्रबल शूट करके एक एक कमांड्स को इजी वे में वन शॉट में चलाने की कोशिश की है, एक एक स्टेप को आपको दिखाया है, तो किसी भी स्टेप को स्किप ना करें और वीडियो को ध्यान से देखें। स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो पूरा प्रोजेक्ट बिल्कुल आसानी से रन कर लेंगे बिना किसी आपत्ति के। ये डिपेंड, दोबारा बता दें कि जो ये पैकेज इंस्टॉल हो रहे हैं, पी एच पी के मॉड्यूल्स इंस्टॉल हो रहे हैं, ये सभी के सभी डिपेंड करते हैं आपके इंटरनेट स्पीड पर और आपके कंप्यूटर के प्रोसेसर की स्पीड पर। उन सब बातों को तय करता है कि कितनी जल्दी ये पैकेज इंस्टॉल होंगे। तो ये पैकेज आपके सामने छप्पन परसेंट हो गया है, पी एच पी अब उनसठ हो गया है इंस्टॉलर। और अगर आप हमारे H S Tech channel पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगती है, टेक्निकल वीडियो है, कमेंट्स कीजिए किस तरह की वीडियोस आपको चाहिए टेक्निकल कंप्यूटर I T की, हम आपको प्रोवाइड करेंगे। प्लस आप हमारे चैनल पे सपोर्ट दीजिए, आपके सपोर्ट की हमें ज़रूरत है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, इसके ज़रिए प्रोजेक्ट बनाने में कोई या चलाने में कोई आपत्ति आ रही है, आप हमें स्क्रीनशॉट और कमेंट्स के ज़रिए बता सकते हैं, हम आपकी ज़रूर रिप्लाई और हेल्प करेंगे इस ओनर क्लाउड सर्वर को बनाने में। प्रोजेक्ट थोड़ा सा बिग है इसलिए थोड़ा सा वीडियो भी लेंथी जा रहा है, थोड़ा सा बड़ा बनेगा।
ये देखिए नब्बे परसेंट ये कंप्लीट हो गया। पी एच पी के काफ़ी सारे मॉड्यूल्स थे जिनकी रिक्वायरमेंट थी इस पैकेज को रन करने के लिए, तो सभी मॉड्यूल्स अभी इंस्टॉल होने जा रहे हैं और ये इंस्टॉल हो हो भी गए हैं लगभग। तो वीडियो पे बने रहें और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तीनों काम करना ज़रूरी है, इनको कीजिए। ये अभी प्रॉम्प्ट पे आकर रुक गया। नेक्स्ट कमांड है P H P minus V, इसको कॉपी कीजिए, then paste कीजिए। कॉपी करने के लिए आपको कंट्रोल सी या राइट क्लिक करके कर सकते हैं, और कमांड प्रॉम्प्ट जो लाइनक्स है उस पर पेस्ट करने के लिए आपको माउस का राइट क्लिक करना है और कमांड ऑटोमेटिकली पेस्ट हो जाएगी। नेक्स्ट कमांड है मारिया डेटाबेस, मारिया डी बी को इंस्टॉल करना। कॉपी किया, राइट क्लिक किया तो ये इंस्टॉल हो गया। और यहाँ पे येस करना है आपको, डेटाबेस इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा मारिया डेटाबेस। इसकी नेक्स्ट कमांड है, इसको वही किसी भी सर्विस को हम लाइनक्स में इंस्टॉल करते हैं, पहले स्टॉप, फिर स्टार्ट और then restart. तीनों स्टेज पे का सर्विस प्रॉपर परफॉर्म करती है, तो it means जो पैकेज इंस्टॉल हुआ है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो पैकेज कंप्लीट और पूरी अच्छी तरह से इंस्टॉल हुआ है और चलने के लिए तैयार है। तो वीडियो पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और भी ऐसे बेहतरीन वीडियो और प्रोजेक्ट I T के हम आपके लिए लेकर आएंगे इस चैनल पे, H S Tech channel पे। परंतु आपके सपोर्ट की हमें भी ज़रूरत है, जिससे हम भी हमें प्रोत्साहन मिले, हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए और भी प्रोजेक्ट बनाएं। एक एक प्रोजेक्ट को डेवलप करने में ये तीनों कमांड्स एक साथ कॉपी पेस्ट करना है, वही कमांड है। पैकेज को चेक किया जा रहा है कि वो स्टॉप, स्टार्ट और रीस्टार्ट हो रहा है। तो डेटाबेस जो इंस्टॉल किया था वो तीनों इस स्टेज पे कोई दिक्कत नहीं दे रहा और ये इंस्टॉल होकर बिल्कुल सक्सेसफुली है। नेक्स्ट कमांड है MySQL जो हमने इंस्टॉल किया हमारे यहाँ हमारे डी बी, उसकी सिक्योर इंस्टॉलेशन का, यानी कि उसके यूजर नेम पासवर्ड क्रेडेंशियल बनाना। यहाँ पर पूछा जा रहा है enter your password to root. यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना, एंटर करना है ब्लैंक, लिखा भी एंटर the none. क्या क्या set your root password, yes करना है, और नया रूट पासवर्ड भी आप डिज़ाइन कर सकते हैं। रूट पासवर्ड डिज़ाइन करने के बाद जैसे मैंने एक से छः ही रखा है, बिल्कुल easy. Remove anonymous user yes करना है, कोई भी ना हो। डिसअलाउ रूट लॉगिन, इसको भी यस करना है। रिमूव the test database, इसको रिमूव करना है, यस कर देना है। रूट प्रिविलेज लाइट को भी यस करना है, यानी कि तीन तीन चार चार जो ऑप्शन आए सभी को यस करना है। Then आपको सूडो कमांड के जरिए MySQL root पर लॉगिन हो जाना है और जो आपने रूट का पासवर्ड यानी मैंने एक से छः बनाया था वो डाल देना, आपने जो भी डिजाइन किया वो डाल देना। आप डेटाबेस के अंदर आ जाएंगे। डेटाबेस के अंदर आने के बाद पहले आपको ओनर क्लाइंट ownCloud के नाम से एक डेटाबेस बनाना है, उसके लिए कमांड है, एंटर करना है, डेटाबेस क्रिएट हो जाएगा। Then database को चलाने के लिए यूजर नेम पासवर्ड और आइडेंटिफिकेशन चाहिए, तो यूजर नेम मैंने बनाया owner cloud user and date P C का नाम रखा है लोकल होस्ट। आइडेंटिफाई में मैंने जो पासवर्ड था एक से छः तक वो रख दिया है।
इसके बाद जो प्रिविलेज है वो सारे परमिशन इसको डेटाबेस को दे देनी है और फ्लश प्रिविलेजेस को भी कमांड हमने चलाकर एग्जिट हो जाना है डेटाबेस से। ये दोनों कमांडें आप कंबाइन चला सकते हैं और आप एग्जिट हो जाओगे, एंटर करते ही आप बाहर यूज़र नेम पर आ गए, अपने रूट पर, सॉरी अपने यूज़र पर आ गए हैं। अभी आपको ownCloud की ऐप डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करने के लिए पहले आपको इंस्टॉल एंड अनजिप नाम का एक कमांड चलाना है, जिससे आपकी ए पी डी जो है वो इंस्टॉल होकर ऑथराइज हो जाए अनजिप होने के लिए। नेक्स्ट आपको लिंक मिलेगा उस वेबसाइट का जहां से पैकेज या जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जैसे हम डालते हैं, वैसे डेटाबेस में ownCloud की वेबसाइट है, वहां से डेटाबेस सॉरी पूरा पूरा पैकेज आकर टेम्परेरी फोल्डर में इंस्टॉल हो जाएगा। लास्ट में देखिए आप स्लैश टेम्प रखेगा तो टेम्प जो पार्टीशन है इस लाइनक्स का, उसमें ये ownCloud का लेटेस्ट जिप फाइल आकर इंस्टॉल हो जाएगी। Then हम कमांड लगाएंगे सूडो अनजिप, यानी कि जो पैकेज हमने टेम्प फोल्डर में डाला है उसको अनजिप करके इंस्टॉल कर देंगे। तो ये पूरा पैकेज अभी इंस्टॉल हो रहा है लेटेस्ट जिप के नाम से, ownCloud लेटेस्ट जिप, और ये कहाँ हो रहा है, हमारी टेम्प ड्राइव के अंदर इंस्टॉल किया जा रहा है। वही बात, depend on your internet speed, ये आपकी इंटरनेट स्पीड पे तय करेगा कि कितनी जल्दी होगा, तो ये उसी हिसाब से कंप्यूटर और इंटरनेट स्पीड के हिसाब से इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद आप रूट पर रुक गए। नेक्स्ट नेक्स्ट कमांड लगाएंगे sudo unzip temp ownCloud, और ये हमें कहाँ इंस्टॉल करना है, वार ड्राइव में डब्ल्यू डब्ल्यू फोल्डर में। तो ये जैसे हमने क्लिक किया टेम्प ड्राइव से अनजिप होकर वहाँ पे पूरा का पूरा पैकेज अनजिप होकर चला गया। इसके बाद हमें इसको राइट्स देने और पावर्स देने हैं C H O W N command से और सी एच मॉड कमांड से। एक से हम इसको पावर्स देंगे और एक से हम इसे राइट्स दे देंगे। ये दोनों कमांडें स्टेप बाय स्टेप आपको चलानी है। उसके बाद कुछ प्रोग्रामिंग फाइल है, उनमें कुछ चेंजेस करने हैं और आपका ownCloud सर्वर चलकर चलने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा और ये तैयार हो जाएगा आपकी इन सर्विसों को आपको देने के लिए। काफ़ी उस पैकेज में जो फाइल्स हैं वो इंस्टॉल हो रही है और कंटिन्यू चलती जा रही है और यह पूरा पैकेज अनजिप हो चुका है। अब आप इस फोल्डर्स को जब जो हमारा वार डब्ल्यू डब्ल्यू में ownCloud का फोल्डर है उसको हम परमिशन देंगे कि वो अपने राइट्स के साथ चले। ये परमिशन मिल गई है। तो अब हम इसे पावर देंगे इस दूसरी कमांड से। उसी फोल्डर और डायरेक्टरी का पाथ इसमें डला हुआ है और इसको राइट क्लिक करके यहाँ पे हम इसको परमिशन और पावर दोनों दे देंगे। अभी हमें एक फाइल बनाना है। ये कमांड के जरिए हमें एक कॉन्फ़िग फाइल को क्रिएट करना है ownCloud के साइड अवेलेबल फोल्डर में। तो जैसे हम करेंगे, ब्लैंक फाइल है, पूरा का पूरा स्क्रिप्ट जो प्रोग्रामिंग स्क्रिप्ट है वो हमने लिखा हुआ है, उसको आपको स्टार्ट करना है वर्चुअल होस्ट और लास्ट में क्लोज करना है और इस फाइल के अंदर आकर उसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको इसे सेव करना है तो कंट्रोल एक्स से सेव होगा और यस से आप इसको सेव करके बाहर आ जाएंगे। इसके बाद आप इसको ये जो कमांड्स हैं A to N to side N mode, ये सभी कमांड्स आप एक साथ रन कर सकते हैं, चला सकते हैं। इसको पेस्ट कर दीजिए और ये इंस्टॉल हो गया। अभी हमारे पास एक प्रॉब्लम है कि हमारे जो पीसी का आईपी एड्रेस, अभी इसे रीस्टार्ट कर रहे हैं हम, परंतु हमारे पीसी का जो आईपी एड्रेस है वो अगर पब्लिक नहीं है, प्राइवेट है, तो आप प्राइवेट नेटवर्क में यानी कि इंटरनेट नेटवर्क में चला सकते हैं, और अगर पब्लिक है तो आप ग्लोबली इसको इस सर्वर की सर्विस को चला सकते हैं। अभी ये सर्वर चलेगा नहीं क्योंकि हमने जो इसमें प्रोग्रामिंग फाइल है इसके अंदर आप देख रहे हैं you are I P, इसके अंदर ये एक तो हमने इस वर्चुअल का जो था इसको क्लोज करना भूल गए, तो यहाँ पे हमने इसे क्लोज करना है। क्लोज करने के लिए आपको क्या दबाना है, कंट्रोल और अंडरस्कोर वाले बटन को दबाना है। उसके बाद आप इसको एडिट कर सकते हैं। तो एडिट करके हमने इसे क्लोज कर दिया और अभी भी ये चलेगा नहीं क्योंकि अभी हम इस फाइल को आईपी एड्रेस प्रोवाइड नहीं कर रहे। जो आपके मशीन का आईपी एड्रेस है उसको आपको कमांड प्रॉम्प्ट पे जाके आईपी कॉन्फ़िग कमांड से देखना होगा। दोबारा बता दें, अगर वो आईपी पब्लिक नहीं है, प्राइवेट है, तो इंट्रा नेटवर्क प्राइवेट नेटवर्क में आप इस ownCloud को चला सकते हैं, और अगर वो पब्लिक है तो आप ग्लोबली इस नेटवर्क को चला सकते हैं, सर्वर को अपने पीसी के जरिए। तो अभी हमने यहाँ पे आए तो ये देखिए जहाँ पे हमने लिखा हुआ है इस फाइल के प्रोग्रामिंग फाइल में your I P address and U W W your I P address, इसको हटाना है और यहाँ पर मशीन को जो आईपी एड्रेस उस कंप्यूटर में जो आईपी दिया हुआ है वो यहाँ पे डाल देना है। तो यहाँ देखने के लिए सीएमडी में जाना है, आपको क्या लिखना है, आईपी कॉन्फ़िग। जैसे आप आईपी कॉन्फ़िग लिखेंगे तो जो भी आईपी एड्रेस आपकी मशीन में होगा वो आपको दिखाई दे देगा और उस आईपी एड्रेस के जरिए आप इस सर्विस को चला सकते हैं। इसीलिए जब तक ये आईपी एड्रेस नहीं डाले जाएंगे तो आपका वो पीसी नहीं चलेगा। तो ये सीएमडी के अंदर भी हमने C M I P config command लगाई, एंटर किया, ये आईपी एड्रेस दिखा रहा है one nine five dot one six eight dot one nine five dot two one nine. इस आईपी एड्रेस को आपने डाल देना है उस प्रोग्रामिंग फाइल में जहां पे आईपी एड्रेस डालने के लिए कहा हुआ है। इसको डालने के बाद अपाचे टू को आप रीस्टार्ट करेंगे, आपका सर्वर चलने के लिए बिल्कुल तैयार रहेगा। तो देखते हैं कैसे डालने है, यहाँ पे दिखा देते हैं। ये हमने यहाँ पे इस जगह पे डालनी है। ये हमने नोटपैड फाइल में आपको पहले डाल के दिखाई है, परंतु इसको एक्चुअल में आपको लाइनक्स के अंदर डालना है। जो लाइनक्स में वर्चुअल होस्ट वाली जो आपने स्क्रिप्ट बनाई थी उसके अंदर इसको डालना है। तो डालने के हमने एक बार नोटपैड में दिखाया, अब हम एक्चुअल फाइल को दोबारा उस कमांड से दिखा सकते हैं।
ये आप अप एंड डाउन की की एरो की से पुरानी कमांड आ जाएगी। ये आ गया। कंट्रोल प्लस अंडरस्कोर वाला बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आपको एडिट करने की परमिशन मिल जाएगी। यहाँ पे आपको your I P address वाली लाइन को डिलीट कर देना है डिलीट बटन की सहायता से, और राइट क्लिक करके माउस का ये I P address आपने पेस्ट कर देना है जो C M D I P config command के जरिए आपने लगाया था। यहाँ पर भी आपने your I P address जहाँ लिखा हुआ है यहाँ पर अपने कंप्यूटर का I P address paste कर देना है। दो बार अपने कंप्यूटर का I P address paste करने के बाद कंट्रोल एक्स और यस के जरिए आप इसे सेव करेंगे। फिर एक कमांड है जो अपाचे टू को रीस्टार्ट करती है, उसे रीस्टार्ट करेंगे। और ये जो कमांडें हैं ये I P address डालने के बाद एक बार हम चलाएंगे। पेस्ट कर दीजिए, सारे रिफ्रेश हो गए। और लास्ट में sudo service Apache two restart वाली कमांड लगाएंगे और सर्वर रीस्टार्ट होकर तैयार है और हम इसे चलाकर अब आपको दिखा सकते हैं। तो इस तरह से आप दोस्तों ओनर क्लाउड कंप्यूटिंग के सिस्टम को चला कर रन करके देख सकते हैं बिना किसी समस्या के। तो यहाँ दिखा देते हैं। अब अपना जो I P address है लोकल होस्ट से डालेंगे तो जो लाइनक्स का पेज है वही आएगा, और जब I P address से डालेंगे तो जो पर्टिकुलर आपका I P पे जो कमांड डली हुई है वो चलने के लिए तैयार हो जाएगा। तो अभी हमारा I P address क्या था, आ, कमांड प्रॉम्प्ट पे हम देख लेंगे, एक सौ पचानवे एक सौ अड़सठ एक सौ पचानवे दो सौ उन्नीस। ये वाला I P address अगर हम अपने पी सी के ब्राउज़र में डालेंगे या इंटरनेट में जितने भी पीस हमारे पी सी लगे हुए उनमें डालेंगे सेम नेटवर्क में, तो ये यहाँ पर आपकी जो वो सॉफ्टवेयर हमने डाला है ओनर क्लाउड सर्वर वो चलकर आपको दिखाई देगा। उसकी एक स्टार्टिंग में एक सेटिंग करनी है, वो सेटिंग भी हम इस फाइल में आपको दिखा देते हैं। करीबन बीस मिनट का वीडियो हमारा बन गया है, तो यहाँ पर हम इस वीडियो को बंद कर देंगे और इसको चला के एक बार दिखा देंगे कि कैसे चलता है। इसमें कुछ सेटिंग्स और भी है क्लाउड और स्टेटिक I P की, उसके लिए हम इसका पार्ट टू लाएंगे। अगर आप कमेंट्स के जरिए आपको इंटरेस्टेड है और आप इसका पार्ट टू चाहते हैं तो आप हमें कमेंट्स कीजिए, हम आपके लिए पार्ट टू भी लाएंगे इसका। अभी हमने जैसे कि यूजर नेम बनाया अपनी मर्जी से, H S Tech, password रखा वन टू सिक्स, जो अभी आप रखना चाहो रख सकते हो। यहाँ डेटाबेस को डिजाइन करना है जो आपने इसमें बना रखा है। सबसे पहले डेटाबेस यूजर मांगा गया है, तो हमने बनाया था ओनर क्लाउड यूजर। तो यहाँ पे हमने इसको इसको ये जो हमारा डेटाबेस नेम है इसको हमने डेटा डेटाबेस यूजर है जो ओनर क्लाउड यूजर, इसको कॉपी किया और यहाँ पेस्ट कर दिया। इसके बाद नेक्स्ट स्क्रीन में मांग रहा है डेटाबेस का पासवर्ड। डेटाबेस का पासवर्ड अभी हमने एक से छः रखा था, आपने जो रखा है वो यहाँ पे एज it is type कर दीजिए। फिर मांगा जा रहा है डेटाबेस नेम, तो डेटाबेस नेम है ओनर क्लाउड, वो हम यहाँ पे डेटाबेस नेम वाले कॉलम में डाल देंगे। और उसके बाद डेटाबेस होस्ट में हमने लोकल होस्ट रखा है, तो यहाँ भी हम लोकल होस्ट ही रहने देंगे।
तो ये सब सेटिंग करने के बाद लास्ट में आप इसे फिनिश करेंगे और आपका ownCloud सर्वर बनकर तैयार हो गया है। पूरा प्रोजेक्ट स्टेप बाय स्टेप हमने दिखा दिया है। इस फाइल के अंदर आगे भी कुछ सेटिंग है कि जब आपकी मशीन रीस्टार्ट होगी तो ऑटोमेटिकली ये सर्वर कैसे ऑटो रन हो जाएगा और इसकी क्लाउड पे कैसे सेटिंग होगी। ये फाइल में तो लिखा है, परंतु हम आपको जो वीडियो बनाकर देंगे, क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी बीस मिनट से ज़्यादा बड़ा हो गया है, तो इसका पार्ट टू हम लाएंगे। परंतु पार्ट टू तभी आएगा जब आप हमें कमेंट करेंगे और आपको ये वीडियो यूज़फुल होगी, तभी हम इसका पार्ट टू भी लाएंगे कि अगर आपका प्राइवेट पब्लिक I P है और स्टेटिक I P है अगर आपके लीज लाइन है ब्रॉडबैंड में, तो आप इसको ग्लोबली कैसे यूज़ करेंगे, और अगर आपका कंप्यूटर बंद हो जाता है तो ये ऑटोमेटिक कैसे ये सर्वर स्टार्ट हो जाए। तो इसकी ऑटो रन की जो स्क्रिप्ट्स है वो पहले लाइनक्स में लगानी पड़ेगी, फिर विंडोज़ में भी लगानी पड़ेगी। तो वो हम इस फाइल में तो आपके हमने लिख दिया है, परंतु इस पर हम वीडियो जो बनाएंगे वो आपकी कमेंट आने के बाद ही बनाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई है। सिर्फ इस ownCloud को आप करके कुछ देर आपको वेट करना पड़ेगा, ये आपके डेटाबेस से कनेक्ट होकर रन हो जाएगा और हम आपको इसमें अभी डेटा डालकर दिखा देंगे और इस वीडियो को यहीं पर हम एंड कर देंगे। तो इसमें पूरे के पूरा स्टेप हमने इस वीडियो में आपको बनाकर चलाकर दिखा दिया है। और अभी इस ownCloud जिसके लिए आप चार्जेस देते हैं, पैसे देते हैं और फिर भी आपको प्रॉपर स्पीड नहीं मिलती, तो आप अपनी विंडो इलेवन के अंदर विदाउट लाइनक्स इंस्टॉलेशन गाइस आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं और इसको चलाकर देख सकते हैं। ये कुछ देर ले रहा है डेटाबेस को कनेक्ट करने के लिए और इसके बाद ये वीडियो करीबन पच्चीस से तीस मिनट का बन गया है, इस वजह से हम इसका पार्ट वन ही बना पाएंगे। इसमें भी हमने पूरा स्टेप दिखा दिया, सिर्फ इसको क्लाउड पे कैसे एस्टेब्लिश करेंगे और पब्लिकली इसको कैसे चलाएंगे, इसका वीडियो हम पार्ट टू में लेकर आएंगे। अभी भी ये कुछ इंस्टॉलेशन कर रहा है तो आपके सामने है पूरा वीडियो। ये देखिए ये बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पर आप अपने यूजर नेम पासवर्ड बनाया था उसको यूजर नेम डालिए, पासवर्ड में पासवर्ड डालिए और आप अपने क्लाउड सर्वर में लॉगिन हो सकते हैं। इसके लिए आपको किसी को चार्जेस नहीं देना, आपके कंप्यूटर के हार्ड ड्राइव यूज़ होगी। इसकी ऐप भी है, आप प्ले स्टोर से ऐप भी डाल सकते हैं, पर ऐप से ये तभी चलेगा जब आपने स्टेटिक या पब्लिक I P ले रखा होगा, अदरवाइज ये इंटरनेटवर्क पर ही चलेगा। इसमें तीन फोल्डर बने आएंगे, डॉक्यूमेंट, लर्न एंड फोटोज़। आप नया फोल्डर डालना चाहते हो जो प्लस का निशान है, वहाँ पे जाके आप अपनी फाइल्स को इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। इसी तरह साइड में यूज़र है, वहाँ से आप लॉग आउट हो सकते हैं, नया यूज़र भी बना सकते हैं और चलाकर देख सकते हैं। तो गाइस वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो रहा है, इस वजह से हम इसको पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। अगर ये वीडियो यूज़फुल लगती है, आपकी रिक्वायरमेंट है, तो हम इसका पार्ट टू लाएंगे, अदरवाइज़ हम इसका पार्ट टू नहीं लाएंगे। पूरा वीडियो हमने अपना क्लाउड सर्वर बनाकर दिखा दिया है। ये देखिए हम फाइल भी अपलोड करके दिखा रहे हैं। ये एक वर्ड के फाइल हमने अपलोड किया तो सक्सेसफुली ये फाइल अपलोड हो गया बिना किसी आपत्ति के। और अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ तीन डॉट पे क्लिक करें, आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये अपना पर्सनल ownCloud और यहाँ से ये लॉग आउट हो जाएगा। तो हमारे वीडियो को देखने के लिए गाइस आपका thank you and tata and bye bye.